इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Menata-D Tablet एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है जिसका इस्तेमाल अल्जाइमर रोग के इलाज के लिए किया जाता है। यह स्मृति और सोच में सुधार करके मध्यम से गंभीर अल्जाइमर की प्रगति को धीमा करने में मदद करता है। यह तंत्रिका संकेतों के संचरण में शामिल एक रासायनिक संदेशवाहक के स्तर को भी बढ़ाता है। Menata-D Tablet भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है, लेकिन पेट खराब होने से बचने के लिए आप इसे भोजन के साथ ले सकते हैं। हालांकि रक्त में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने के लिए इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है। किसी भी खुराक को न छोड़ें, लेकिन अगर आपको इस दवा की एक खुराक याद आती है तो इसे जल्द से जल्द याद रखें। यदि आप बेहतर महसूस करते हैं तो भी उपचार का पूरा कोर्स समाप्त करें और इसे अचानक लेना बंद न करें। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में मतली, उल्टी, भूख न लगना और सिरदर्द शामिल हैं। इससे चक्कर आना और नींद भी आ सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय अपने आप को हाइड्रेटेड रखने के लिए खूब सारे तरल पदार्थ पिएं, क्योंकि यह दवा दस्त का कारण बन सकती है। इस दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको कभी दिल की समस्या, पेट में अल्सर, मिर्गी या अस्थमा हुआ है। यह आपके द्वारा उपयोग की जा रही कुछ अन्य दवाओं को भी प्रभावित या प्रभावित कर सकता है, इसलिए अपने डॉक्टर को बताएं कि ये सुरक्षित होने के लिए क्या है। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।